नमस्कार, मैं himanshu singh आप सभी का kriti educational videos YouTube channel पर स्वागत करता हूं। मैं उन सभी सब्सक्राइबर को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं जिन्होंने इस चैनल को इतने कम समय पे 1.5 लाख सब्सक्रिप्शन के इस मुकाम पे पहुंचाया है। जिस प्रकार kriti educational videos YouTube channel animated videos के माध्यम से डिफरेंट क्लास के स्टूडेंट्स को पढ़ने में और लर्निंग में हेल्प करता है, उसी तरीके से अब kriti educational videos YouTube channel एक नई इनिशिएटिव को लेके आ रहा है जिसपे वो डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स जो कि स्टूडेंट्स और पेरेंट्स से रिलेटेड हैं उनको वीडियोस के माध्यम से ऐसे लोग जो कि स्कूल लाइन से जुड़े हुए हैं उनकी मदद से सॉल्व करने में मदद करेगा। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम उन पेरेंट्स को एक सुझाव देना चाहेंगे जिनके बच्चे पहली बार स्कूल जाएंगे या वो पेरेंट्स जो अपने बच्चों के लिए स्कूल ढूंढ रहे हैं। ऐसे ही पेरेंट्स के परेशानियों को देखते हुए आज हम एक टॉपिक पर बात करेंगे। उस टॉपिक का नाम है choose your kids school smartly. आज के समय में देखा गया है एक अच्छा स्कूल चुनना एक पेरेंट्स के लिए बहुत डिफिकल्ट टास्क है, लेकिन अगर पेरेंट्स अपने बच्चों के एक अच्छे स्कूल को सिलेक्ट करने से पहले एक प्रॉपर चेकलिस्ट बना ले तो वो ये काम उनका बहुत आसान हो जाएगा। आज के समय में हमने देखा है कि पेरेंट्स कुछ छोटी छोटी गलतियां करते हैं या बहुत सारी छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज करते हैं अपने बच्चों का एडमिशन कराने से पहले। जैसे वो ये देखते हैं कि स्कूल की बिल्डिंग कैसी है, उनके रिश्तेदार के बच्चे कहाँ पढ़ रहे हैं, उनके पड़ोसी के बच्चे कहाँ पढ़ रहे हैं। इन शॉर्ट मैं कहूँ तो वो कंपटीशन की भावना में आज अपने बच्चे का एडमिशन ज़्यादा कराते हैं, ना कि किस स्कूल में उनके बच्चों को ज़्यादा अच्छी एजुकेशन मिलेगी। तो ऐसे ही कुछ पॉइंट्स जो उन चेकलिस्ट पे हैं, आइए हम आज उस पर बात करते हैं। किसी भी पेरेंट्स की सबसे पहली प्रायोरिटी क्या होती है, वो किस टाइप के स्कूल में अपने बच्चे का एडमिशन कराना चाहता है। वो ऐसे स्कूल में एडमिशन कराना चाहता है अपने बच्चे का जहां पे उसको वही इन्वायरमेंट मिले जो उसे घर में मिलता है। वो ऐसे स्कूल में एडमिशन कराना चाहता है जहां पे उसको वही सेफ्टी मिले जो वो उसके पेरेंट्स उसके लिए घर में रखते हैं। साथ साथ में पेरेंट्स को ये देखना चाहिए कि उस स्कूल की पढ़ाई कैसी है, उस स्कूल के टीचर्स कैसे हैं, अदर स्टाफ कैसे हैं। खास करके पेरेंट्स को ये ज़रूर देखना चाहिए कि वहाँ का जो मैनेजमेंट है उसका बैकग्राउंड कैसा है। जिस तरीके का उनका बैकग्राउंड होगा वो उसी वे में स्कूल की लेगेसी को आगे ले जाएंगे। साथ साथ में पेरेंट्स को ये देखना चाहिए कि जिस तरीके से ट्रेडिशनल वे ऑफ टीचिंग चला आ रहा है, क्या उस स्कूल के अंदर modern forms of learning available हैं कि नहीं। उदाहरण के तौर पे क्या वहाँ पे स्मार्ट क्लासेस हैं, play way form of learning है। और पेरेंट्स को ये भी ज़रूर देखना चाहिए कि उस स्कूल के अंदर और कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जिससे उनके बच्चे के अंदर कॉन्फिडेंस और उनके बच्चों की पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो।
पेरेंट्स को ये भी देखना चाहिए कि लास्ट 3 से 4 सालों के अंदर उस स्कूल के सीनियर क्लासेस या मैं कहूँ बोर्ड्स एग्जामिनेशन के अंदर कैसे रिजल्ट्स गए हैं। उससे आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि उनके यहाँ की हायर एजुकेशन के अंदर पढ़ाई कैसी है। इन सारे पॉइंट्स को देखते हुए, इन सारे पॉइंट्स को एनालिसिस करते हुए फिर पेरेंट्स को डिसीजन लेना चाहिए कि उन्हें अपने बच्चों को किस स्कूल में एडमिशन कराना है, ना कि किसी और के कहने पे, ना कि बड़ी बड़ी बिल्डिंग देखने से या ये एक स्टेटस सिंबल के फॉर्म में कि अपने बच्चे का एडमिशन कहीं भी करा दीजिए। इस वीडियो के माध्यम से केवल kriti educational videos एक मैसेज देना चाहता है, आपका बच्चा, उसका पोटेंशियल आपसे बेटर कोई नहीं जानता। इसलिए जो स्कूल आपके बच्चे के अंदर से वही पोटेंशियल को एक्सप्लोर कर पाए जो आप चाहते हैं और वो अपने लाइफ में आगे कुछ अच्छा कर पाए, ऐसे स्कूल में अपने बच्चे का एडमिशन कराइए, ना कि बस किसी के कहने पे या किसी को देख के आप एडमिशन करा दीजिए।